नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। इस बात में तो किसी को कोई संदेह नहीं है, कोई शक नहीं है कि नरेंद्र मोदी एक सुलझे हुए पॉलिटिशियन हैं और सोच समझ करके कोई भी फैसला लेते हैं। लेकिन जो कुछ तीन कृषि कानून को वापस लेने के फैसले के बाद हम देख रहे हैं, उससे ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री का जो आकलन है वो गलत साबित हो रहा है। उनके समर्थक तो उनसे नाराज हैं ही, जिनके बारे में ये सोचा जा रहा था कि शायद उनकी आत्मा शांत हो जाएगी, वो अब चुप करके बैठेंगे और शालीनता दिखाएंगे, समझदारी दिखाएंगे, ऐसा लग नहीं रहा उनके आचरण से, उनके व्यवहार से कि वो ऐसा कुछ करने वाले हैं। रणदीप सुरजेवाला के तीन ट्वीट देखिए। हमारे भाषणजीवी प्रधानमंत्री जो किसानों, जमीन मालिकों को लैंड एक्विजिशन ऑर्डिनेंस के फायदे नहीं समझा पाए, अर्थशास्त्रियों, देशवासियों को नोटबंदी के फायदे नहीं समझा सके, व्यापारियों, दुकानदारों को जीएसटी के फायदे नहीं समझा सके, अल्पसंख्यकों को सीएए के फायदे नहीं समझा सके, मध्यम वर्ग किसानों, गरीबों को खुली लूट की तरह बढ़ाई गई पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी के फायदे नहीं समझा सके, गृहिणियों को एक हज़ार के गैस सिलेंडर के फायदे नहीं समझा सके, उद्योगपतियों व निवेशकों को मेक इन इंडिया के फायदे नहीं समझा सके, किसानों को ब्लैक फार्म लॉज के फायदे नहीं समझा सके। नासमझी की भी हद होती है साहेब, देश सब समझता है, सूट बूट की सरकार नहीं। रणदीप के ये तीन ट्वीट और लोगों की इस पर जो प्रतिक्रिया है, बहुत सारे लोगों ने उनके इस अंदाज पर और जिस तरीके से उन्होंने ये ट्वीट करके प्राइम मिनिस्टर पर अटैक करने की कोशिश की है, उसके उन्हीं अंदाज में जवाब भी दिए हैं। मैं कुछ जवाब आपको पढ़ कर के सुनाता हूं और उसके बाद हम इनके ट्वीट, उनकी भाषा, उनके मुद्दों पर ज़रा आते हैं और फिर बताते हैं कि जितने भी ये मसले उठा रहे हैं, जितने भी ये ब्लेम गेम कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर पर, एक्चुअल में इनमें रायता फैलाने की कोशिश किसने की, लोगों को भड़काने की किसने कोशिश की, और जो नेक नियति से ये स्टेप मोदी सरकार ने उठाए थे उनमें पलीता लगा कर के सियासी फ़ायदे उठाने की कोशिश किसने की। दिलीप निराला हैं, उन्होंने रणदीप सुरजेवाला को कहा है, राहुल गांधी अमेठी वालों को अपने परिवार का बलिदान नहीं समझा सके। राहुल गांधी अमेठी वालों को नहीं समझा सके कि वे दत्तात्रेय गोत्र वाले हैं, गोत्र वाले हैं। अमेठी वाले दादा फिरोज और माँ एंटोनियो का मिश्रण वाला गोत्र समझते रहे। वायनाड वाले इनके जाट एवं धर्म को समझ गए। एक और हैं, लाड सरिया करके हैं, इन्होंने कहा है कि जो कान में तेल डालकर पड़े हों उन्हें कौन क्या समझा सकता है। बाकी जो समझे उन्होंने वोट देकर बता दिया कि मोदी जी हम आपके साथ हैं। एक जीवन रावा हैं, उन्होंने कहा है कि आप देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का नाम लेने के भी काबिल नहीं हो। गुलामी करो, तलवे चाटो, चुनाव हारो, बस यही काम बाकी रहा है। और इन्होंने मोदी का एक फ़ोटो भी दिया है जिस पर लिखा है, नाम नरेंद्र मोदी, चीफ मिनिस्टर तेरह साल, प्रधानमंत्री साढ़े सात साल, दिन तिहत्तर सौ पाँच दिन, छुट्टी जीरो, घोटाले जीरो, आरोप देशभक्ति। ये इन्होंने उनको अपने ही अंदाज में जवाब दिया है। और एक ने पोस्टर बनाए हैं, उन्नीस सौ चौरासी लोग अभी भी वेट कर रहे हैं न्याय का, और 1990 जो कार सेवकों पर अटैक किया था मुलायम सिंह यादव की सरकार ने, उसके बारे में एक मेम बना करके इन पर अटैक किया है। इसके अलावा प्रदीप पांडे हैं, इन्होंने जवाब अलग तरीके से दिया है, भड़ास कहाँ तक पाली जाए, गुलामी कहाँ तक टाली जाए। और दो लाइनें ऐसी हैं जो मैं पढ़ नहीं सकता हूँ, यानी ये काफ़ी गुस्से में हैं। एक सोनू घई हैं, उन्होंने कहा है कि तीन कृषि कानून वापस हो गए, देखना अब किसान अमीर हो जाएंगे जैसे पहले कांग्रेस सरकार के समय थे। और फेरी इंडियन फिर भी 303 सीटें ले आते हैं। और एक तुम्हारा पप्पू है, सब कुछ समझ समझा के भी 60 सीटें नहीं ला पाता। वैसे कैथल में कितने वोट मिले थे सुरजेवाला जी आपको? और एक मावरिक राजपूत हैं, उन्होंने लिखा है कि कैथल में इनको तिरपन सौ उन्यासी वोट मिले थे, जमानत जब्त। ऐसा ही जमानती जब्त नेता टिकैत के बारे में भी इन्होंने यही कहा है। इन्होंने एक पोस्टर जारी किया है, इन्होंने कहा है कि 2004 में बहुजन किसान दल बनाया, चुनाव में उम्मीदवारों की जमानतें जब्त हो गई। 2007 में कांग्रेस समर्थन से खतौली विधानसभा का चुनाव लड़ा, बुरी तरह हार हुई। 2014 में अमरोहा से लोकदल से लड़े, नोटा से भी कम वोट पड़े, जमानत जब्त हो गई। ये इन्होंने राकेश टिकैत पर एक पोस्टर बना करके रणदीप सुरजेवाला को जवाब दिया जो उन्होंने प्रधानमंत्री पर अटैक किए थे। रामप्रकाश निरंजन ने कहा है कि सुरजेवाला जी भाषण देना सबके बस की बात नहीं। कांग्रेस खुद जिस लैंड एक्विजिशन ऑर्डिनेंस को लाना चाहती थी, जीएसटी भी कांग्रेस लाना चाहती थी, कृषि बिल भी लाना चाहती थी, लेकिन आपने फिर भी सभी का विरोध किया। आपके इस दोगलेपन के कारण ही आज कांग्रेस सबसे बुरे दौर से गुजर रही है।
एक ब्लैंक करके हैं, उन्होंने लिखा है कि जो भूमि अधिग्रहण कांग्रेस लाना चाहती थी वो विकास के साथ किसानों और गरीबों का भला करती, ज़बरदस्ती नहीं थी। जीएसटी बिल कांग्रेस का एक देश एक टैक्स था, इनकी तरह नहीं। कृषि बिल किसानों के भले का था, अडानी और अंबानी के भले का नहीं। और ख़ुद ही बता रहे हैं कि सब कांग्रेस का इन्होंने चोरी किया हुआ है। यानी जब भी मोदी सरकार कोई अच्छा काम करती है तो ये कह देते हैं कि ये तो कांग्रेस की प्लान थी। एक ने और पोस्टर जारी किया है, हिटलर सरकार और लोकतंत्र वाली सरकार में यही अंतर है। इस पोस्टर में एक तरफ इंदिरा गांधी दिखाई दे रही हैं, दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी दिखाई दे रहे हैं। 1975 इंदिरा गांधी ने देश को झुका दिया, खुद नहीं झुकी। और नरेंद्र मोदी के बारे में इन्होंने लिखा है कि खुद झुक गए लेकिन देश नहीं झुकने दिया। और 4 जून 2011 का इन्होंने एक चित्र दिया है, बल प्रयोग से मनमोहन सरकार ने बाबा रामदेव आंदोलन को बंद करा दिया। और मोदी सरकार के बारे में इन्होंने लिखा है कि साल भर किसान आंदोलन चला, मोदी सरकार ने कभी बल प्रयोग नहीं किया। ये जवाब दिए हैं लोगों ने रणदीप सुरजेवाला को, जो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर पर अटैक किया है। और ज़रा सुनिए ये राकेश टिकैत क्या कह रहे हैं अजीत अंजुम से बात करते हुए, इनका भी सुन लेते हैं।
आदमी वहां इतना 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 जो झुक रहा है तो कोई ना कोई प्लान है।
अपनी तपस्या भंग होने की भी बात कर रहे क्या चाहिए आपको?
आदमी वहां से ऊपर से बिल्कुल आ गया तो कोई ना कोई प्लान है। शहद से भी ज्यादा मिठी गल बात करी।
अपनी तपस्या भंग।
इतना।
आप सुन रहे हैं इनकी बातें। जो हम लगातार ये बात कहते आ रहे हैं कि कृषि कानूनों से इस आंदोलन का कोई दूर दूर तक का भी लेना देना नहीं है, वो बात सही साबित हो रही है। अगर तीन कृषि कानून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वापस लेने का ऐलान कर दिया है तो फिर अब ये आए बाएं साएं क्यों, ये लेकिन किंतु परंतु क्यों? और अब भी प्रधानमंत्री पर अटैक कि प्रधानमंत्री शहद से भी मीठे दिखाई दे रहे हैं। प्रधानमंत्री ने इन 11-12 महीनों के दौरान क्या एक भी स्टेटमेंट कोई ऐसा दिया है जिसको आप ये कहें कि वो किसानों के प्रति अपमानजनक था? उन्होंने अगर कोई बयान दिया भी है पार्लियामेंट के भीतर भी और पार्लियामेंट के बाहर जनसभाओं में भी, तो वो केवल आंदोलन जीवियों को लेकर के दिया है, जो किसी के इशारे पर या किसी के द्वारा फंडिंग किए जाने पर यहाँ बैठे हुए हैं, और जो सरकार को और मीडिया को भी ये बताने में विफल रहे कि इन तीन कृषि कानूनों में किसानों के खिलाफ क्या है। अगर आप यही नहीं बता पा रहे हैं कि इन कृषि कानूनों में गलत क्या है, और एक देश की राजधानी को चारों तरफ से घेर करके उसका गला दबा करके आप लोग जी लोगों का जीना हराम किए हुए हैं, तो इससे पता चलता है कि इसके पीछे एक्चुअल में सोच क्या थी, साजिश क्या थी, प्लानिंग क्या थी। एक और हैं जिन्होंने रणदीप सुरजेवाला को जवाब दिया है, पंकज भीमानी करके हैं। जिस दिन राहुल जी पूरे देश को उनकी हर हफ्ते की विदेश यात्रा के फ़ायदे देश की जनता को बताएंगे तो देश की जनता समझ जाएगी। और कांग्रेस ने जो राजनीति कृषि बिल पर की है उसकी कीमत देश दशकों तक चुकाएगा। कांग्रेस जिन बिल को लाने की हिम्मत नहीं कर सकती कभी, जबकि डी जीएसटी, नोटबंदी, कृषि बिल सब कांग्रेस के ड्रीम थे जिन्हें मोदी जी ने पूरा किया। अब कभी कांग्रेस इन बिलों को लाने की खुद हिम्मत नहीं कर सकेगी और ना कोई और सरकार कर सकेगी। और एक राष्ट्रवादी, उन्होंने लिखा है कि अब इस देश में सुधारों का कार्यक्रम शायद ही कभी चल सके। चुनाव परिणामों से डरकर हर सरकार जैसा चल रहा है चलने दो की नीति पर पाँच साल बिताएगी और चली जाएगी, जैसा देश में दशकों से होता रहा। अब देश ठहर जाएगा। जब तक जनता जागेगी हम विश्व में पिछड़ चुके होंगे। वापस बिल नहीं हुआ, विकास वापस हुआ है। और एक मैरून गए है, वो लिखते हैं कि सुरजेवाला जी, उन्होंने ये कहा है कि कुछ लोगों को समझा नहीं पाए। अब उनमें अपोजिशन के भी बहुत से बुद्धिजीवी लोग हैं जिनको ये सारे बिलों के फ़ायदे समझा नहीं पाए। और एक अमित गुप्ता है, उन्होंने लिखा है कि विरोधी लोग तो देश बेचने में लगे हैं, उन्हें देश हित की बात समझ में नहीं आएगी। और सुधीर भारद्वाज ने लिखा है, कृषि कानून वापस परंतु आंदोलन वापस नहीं। इसे समझें कि आंदोलन का कृषि कानून से कोई मतलब नहीं, ये तो मोदी के समानांतर सरकार चलाने का प्रयास। ये एक ट्वीट सुधीर भारद्वाज की तरफ से। और अजय गिरी कह रहे हैं, हजारों सिखों के गर्दन कटवाने वाली कांग्रेस को समझ में नहीं आई। सिखों को बदनाम करने के लिए आज नवजोत सिंह सिद्धू से पाकिस्तान प्रेम का बयान जो आप लोगों ने दिलवाया है, उससे यही जग जाहिर हो रहा है कि अपने निजी लाभ के लिए पंजाब को अशांत और पंजाब को बदनाम कर रहे हैं। शुभम आज़ाद लिख रहे हैं, सुरजेवाला जी आप बस गुलामी कीजिए, आप में हिम्मत है सच बोलने की। तीनों कानून किसानों के हित में थे, लेकिन कांग्रेस की गंदी राजनीति ने किसानों के बेहतर होते भविष्य को खराब कर दिया। यदि किसान समृद्ध होता तो देश भी समृद्ध होता, लेकिन सत्तर सालों तक किसानों को गरीब रखने वाले ये देख नहीं पाए। एक और पोस्टर जीवन रावा ने दिया है, इसमें एक सोनिया गांधी हैं जो इंदिरा गांधी को श्रद्धांजलि दे रहे हैं। नीचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं जो महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दे रहे हैं। और इस पोस्टर में उन्होंने लिखा है कि सैंडल पहन इंदिरा गांधी को श्रद्धांजलि, नंगे पैर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि, संस्कार का फर्क। तो लोगों की कितनी पैनी दृष्टि रहती है एक एक घटनाक्रम पर, एक एक चित्र पर, इससे ये दर्शाता है। एक प्रफुल्ल पटेल के नाम से ट्विटर हैंडल है, उन्होंने लिखा, नवजोत सिंह सिद्धू के इमरान प्रेम पर भड़के कांग्रेस नेता मनीष तिवारी ने पूछा, क्या हम अपने सैनिकों की शहादत को भूल गए? और एक और पोस्टर जीवन ने दिया है, इसमें आप देख सकते हो कांग्रेस का हाथ बना हुआ है ऊपर आतंक के साथ कांग्रेस, नक्सल के साथ कांग्रेस, पत्थरबाजों के साथ कांग्रेस, हत्यारों के साथ कांग्रेस, भ्रष्टों के साथ कांग्रेस, पाकिस्तान के साथ कांग्रेस और रेपिस्ट के साथ कांग्रेस। ऐसा कोई गुनाह नहीं जिसे कांग्रेस की पनाह नहीं। तो लोगों के जो रिएक्शन है और जो लोगों का गुस्सा है वो फूट पड़ा है। और शायद इसकी वजह ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक्चुअल में जो ये बड़ा रिस्क लिया है तीन कृषि कानून वापस लेने का, जिसकी वजह से उनके जो समर्थक हैं वो भी उनसे नाराज़ दिखाई दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि उनको मजबूत बने रहना चाहिए था। इतना बड़ा रिस्क प्रधानमंत्री ले रहे हैं और फिर भी जिनको खामोश होना चाहिए था इसके बाद, जिनको आंदोलन ख़त्म करने चाहिए थे, जिनको ये आग बुझी हुई बयानबाजी बंद करनी चाहिए थी, वो अभी भी बेशर्मी पर उतारू हैं और उल्टे प्रधानमंत्री पर ही अटैक कर रहे हैं। और शायद इनको इस बात का अंदाज़ा भी नहीं है, एहसास भी नहीं है कि जब जब इस तरह की हरकतें होती हैं, यानी प्रधानमंत्री तो एक तरीके से झुके हैं, उन्होंने प्रधान देश को टूटने से बचाने की कोशिश की है, लेकिन जो इन फेक आंदोलनकारियों के साथ खड़े हुए थे या खड़े हुए हैं वो अब भी बेशर्मी पर उतारू हैं। एक और पोस्टर देखिए। चलो मान लिया पीएम मोदी ने कृषि कानून वापस लिया और कानून न समझा पाने के लिए किसानों से माफ़ी मांगी, पर क्या उन्नीस सौ चौरासी सिख दंगे के लिए कांग्रेस ने माफ़ी मांगी? क्या 1990 कश्मीरी पंडित नरसंहार के लिए माफ़ी मांगी? क्या 1990 कार सेवकों की हत्या के लिए समाजवादी पार्टी ने माफ़ी मांगी? अब लोगों ने ये सवाल खड़े करने शुरू कर दिए हैं। तो मैं वापस से आता हूं अपने उस विषय पर जिसका मैंने आपसे वायदा किया था। सुरजेवाला ने अपने ट्वीट में कहा है, किसानों जमीन मालिकों को लैंड एक्विजिशन ऑर्डिनेंस के फायदे नहीं समझा पाए। क्या सुरजेवाला ये गारंटी के साथ इस देश के सामने बता सकते हैं आकर के कि जो 55 साल तक कांग्रेस ने शासन किया है, उसने अपने 55 साल के शासनकाल में पूरे देश में कहीं किसानों की एक इंच भूमि का भी अधिग्रहण कभी नहीं किया?
क्या कांग्रेस ने कभी भूमि का अधिग्रहण नहीं किया? तो ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग बने, ये जो बड़े बड़े बांध बने थे, ये जो दूसरी परियोजनाएं हुई थी, ये जो रेलवे लाइन बिछी थी, सड़कें वगैरह जो अलग अलग शहरों में जो डेवलपमेंट अथॉरिटी बनी है, फिर उन्होंने ये विकास कार्य कैसे किए थे? दूसरा ये कहते हैं अल्पसंख्यकों को सीएए के फायदे नहीं समझा सके। वो अल्पसंख्यकों के लिए, देश के अल्पसंख्यकों के लिए वो कानून था ही नहीं। वो तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यक यानी हिंदू, सिखों, पारसियों, ईसाइयों, बौद्धों और जैनियों के लिए था। ये तो मुसलमानों को भड़काने का काम तो सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा ने किया था, वामपंथियों ने किया था। सीएए को देश के मुसलमानों के खिलाफ बताने का जुर्म तो इन्होंने किया था, आपने किया था। तो प्रधानमंत्री क्यों समझाएंगे देश के अल्पसंख्यकों को? और ये चीज़ें हैं जो ये शो करती हैं कि कांग्रेस अभी भी इस समय भी मिसलीड कर रही है देश को। फिर ये कहते हैं मध्यम वर्ग, किसानों, गरीबों को खुली लूट की तरह बढ़ाई गई पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी के फायदे नहीं समझा पाए। कौन सा देश है इस दुनिया का जहां पेट्रोल और डीजल इन दिनों में सस्ते हुए हैं? दूसरे, जितनी ये विकास योजनाएं इस समय चल रही हैं, सड़कों का जाल बिछ रहा है, एक्सप्रेस वे बन रहे हैं, और अगर किसानों की ही बात करें तो कौन से प्रधानमंत्री ने नरेंद्र मोदी से पहले किसानों को एक लाख बासठ हजार करोड़ रुपए दिए हैं प्रधानमंत्री सम्मान निधि के तौर पर, और हर चौथे महीने उनके अकाउंट में, किसानों के अकाउंट में दो हज़ार रुपये पहुंच जाते हैं, यानी सालाना छः हज़ार रुपया उनको प्रधानमंत्री सम्मान निधि से मिल रहा है। ये कहते हैं गृहिणियों को एक हज़ार के गैस सिलेंडर के फायदे नहीं समझा सके। कांग्रेस शासन में क्या हुआ था? जो आपकी ये ईंधन से संबंधित जितने भी आपके, चाहे हिंदुस्तान या भारत या जितने भी आपके ये पेट्रोलियम के आपके कंपनियां हैं, बहत्तर हज़ार करोड़ के घाटे में आ गई थी।
क्या घाटे वाली कंपनियों को बर्बाद करके कांग्रेस का अभी तक मन नहीं भरा है? आज एयर इंडिया की क्या दशा है, उसको बेचना पड़ा है, क्योंकि एयर इंडिया का भट्टा अगर किसी ने बैठाया है तो वो कांग्रेस पार्टी है। प्रफुल्ल पटेल जब उड्डयन मंत्री थे तब कांग्रेस इसका एयर इंडिया का और अपनी एयरलाइंस का भट्टा बैठा था। फिर ये कहते हैं अर्थशास्त्रियों देशवासियों को नोटबंदी के फायदे नहीं समझा सके। ये मिसलीड किया था कांग्रेस ने लोगों को, जबकि सब जानते थे कि आतंकवादियों, नक्सलवादियों और सीमा पार से नोट छाप करके हमारे देश की अर्थव्यवस्था को बर्बाद करने की कोशिश की गई थी। वो वाया दुबई नकली करेंसी भारत में आती थी, नेपाल के जरिए भारत में आती थी और हमारी अर्थव्यवस्था को चौपट कर रही थी। लेकिन उसमें भी इन्होंने लोगों को भड़काने की हर संभव कोशिश की थी। तमाम जितनी चीज़ें इन्होंने कही हैं ये सब केवल और केवल अभी भी लोगों को मिसलीड करने की हरकत है, जिसका जवाब ट्विटर पर ही लोगों ने इनको ठीक तरीके से दिया है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।